सोलन में नए बस टैन के समेप लोग काफिस में से स्ट्रीट लाइटों की मांग कर रहे हैं लेकिन अभी तक उनकी मांगों की और किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया है जिसके चलते क्षेत्रबासियों में भारी रोज देखा जा रहा है स्टानी निवासियों की अमसार यहां याता-याद बेहर जादा है और लोगों की आबजाही भी बेहर जाद रहती है लेकिन रात को यहाँ घना अंधिरा रहता है जिसके बज़य से अकसर दुर्गटनाएं भी होती रहती हैं लेकिन जिला प्रशासन उनकी एक नहीं सुन रहा है निगरप्रशत को भी वे कई बार इस पारे में अफ़कत करवा चुके हैं लेकिन शायद वे सभी बड़ी तुर्गटना होने का इंतजार कर रहे हैं बायपास में रहने बारे स्ट्रीट लाइट नहीं है बस्टेंड भी अंधेरे में डुबा रहता है जिस पारे में कई बार यहां के पार्शत और प्रशासन को अफ़कत करवा चा चुका है लेकिन पिछले पांच वर्शों में यहां स्ट्रीट लाइट नहीं लग पाई है यही कारण है कि यहां अक्स जैसे कि आप देख रहे हैं यहां पर बस्ट्रैंट भी है बस्ट्रैंट नीवास जी तो रात को आने जाने में बड़ी दिक्तों का सामना करना पड़ता है और कई बार तो यहां पर गाड़ियों के एक्सिटेंट बगर भी हुए हैं स्क्रीट लाइट की बजा से लाइट तो लगनी चाहिए क्योंकि यहां पर कहना में एक तो डिशी ऑविस भी है साथ में बस्टेंड भी है बाकी काफी पेट्रोल पंप है होटल बने से बिल्कुल कोई लाइट निये कोई कमेटी वालों का नी कोई यहां पर इंतिजाम है कोई कुछ नहीं यहां लाइट है खंबे लगाए वह साइड में पहले तो चलो फोर लाइन का काम चला हुआ था फोर लाइन से पहले भी चार साल से में तो देख रहा हूं पांक-शे स यहां पर लाइट लगनी चाहिए यहां पर वह उसको ही काला करे बारे में प्राई मेरा नाम थे आब तॉम्र है मेस ए में इस्तानिय सोलन शहर का अस्तानिय निवासी हूं आपने जिस बारे में बात की विश्य काफी बड़ा है और ना तो न्यूब स्टेंड के सामने को स्ट्रीट लेट लेट स्ट्रीट लाइट का प्रवदान है और जैसे कि यहां पर डीसी ऑफिस भी है यहां ना कोई रफ्लेक्टर लगे जिससे कोई मदद मिल सके इससे एक्सिडेंट का बहुत बड़ा खत्रा है शाम के समय अगर स्ट्रीट लाइट ना हो और रेश ड्राइविंग जो होती है सोलन शहर में वो तो बहुत जादा ही अब बढ़ गया है